Hello and welcome back. आज के इस वीडियो में हम कुछ जबरदस्त जानकारी जानने वाले हैं, जैसे कि आठ बुरी आदत जो लोग रोज करते हैं। इस वीडियो से पहले ही कई सारी गलतियों के बारे में बात कर चुके हैं, जिसमें हर किसी को सुधार जरूर करना चाहिए। आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो आप देख सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। बहुत ही अच्छा वीडियो है वह। और आज की वीडियो, इस वीडियो में हम बात करेंगे जिसमें कुछ ऐसी बुरी आदतों के बारे में जानेंगे जो कि होती तो गलत है, लेकिन कई लोग उसे सही समझ कर कर रहे होते हैं। यह उन्हें इस बात का अंदाजा ही नहीं होता कि जो वो कर रहे हैं वो सही है या गलत। कई बार फायदे के बजाय नुकसान भी उठाना पड़ जाता है। तो जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। शुरू करते हैं नंबर एक से, जो कि है बोतल का पानी। ऐसा लगता है कि बोतल का पानी सदा साफ और सेहत के लिए सदा फायदेमंद होता है, क्योंकि पूरी तरह से गलत है। क्योंकि बोतल का पानी देखने में साफ जरूर हो सकता है, लेकिन ये सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। क्योंकि पहली बात तो ये कैसे, शायद आपको जानकर हैरानी होगी कि जिस पानी को मिनरल वाटर के नाम से मार्केट में बेचा जाता है उसमें दरअसल मिनरल्स होता ही नहीं। और ऐसा इसलिए क्योंकि बोतल में मिलने वाले पानी को स्वाद में अच्छा बनाने के लिए फिल्टर करते वक्त उसका टीडीएस इतना ज़्यादा कम कर दिया जाता है कि पानी में पहले से मौजूद कैल्शियम, मैग्नीशियम, जिंक और फास्फोरस जैसे जरूरी न्यूट्रिएंट लगभग पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं। और पानी की प्लास्टिक बोतल धूप और गर्मी के संपर्क में आने से बोतल को बनाने में इस्तेमाल किया गया केमिकल और प्लास्टिक भी पानी में घुलने लगता है, जो कि शरीर में जाने के बाद कई सारी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। बोतल के पानी का इस्तेमाल करता है। इसलिए सबसे पहले तो अगर नल का साफ पानी मिल जाए तो उसका ही इस्तेमाल करना चाहिए। लेकिन अगर आप कोई ऐसी जगह जाते हैं जहां नल का साफ पानी मिलना पॉसिबल ना हो तो बोतल का पानी पीने में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन नल का साफ पानी मौजूद होते हुए बोतल के पानी को सेहत के लिए अच्छा समझकर लगातार इस्तेमाल करना पूरी तरह से गलत है। इस गलती को आपको सुधार जरूर करना चाहिए। नंबर दो, महीन आटा का इस्तेमाल। दोस्तों, ये कब्ज, गैस और के लिए बहुत नुकसानदायक है, एक बहुत बड़ा कारण होता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि हमारे देश भारत में आमतौर पर गेहूं के आटे से बनी रोटी का इस्तेमाल किया जाता है और जो कि शरीर के लिए फायदेमंद भी होता है। अभी के टाइम में ज़्यादातर पैकेट वाले आटे का इस्तेमाल होने की वजह से लोगों की सोच भी धीरे धीरे बदलती जा रही है और ज़्यादातर लोगों को ऐसा लगता है कि आटा जितना महीन हो उतना ही अच्छा होता है, और जो पूरी तरह से एक गलत सोच और गलत तरीका है। सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है कि जो आटा जितना महीन होता है वह सेहत के लिए उतना ही खतरनाक माना जाता है। मार्केट में मौजूद सबसे महंगा आटा सबसे ज़्यादा हानिकारक होता है, क्योंकि उस पैकेट में गेहूं के आटे के नाम पर मैदे का ही एक रूप मौजूद आता है। इस तरह के महीन आटे से बनी रोटी देखने में खूबसूरत होती है, क्योंकि चोकर में पूरा का पूरा फाइबर होता है, जो कि पेट में जाने के बाद पाचन प्रक्रिया में काफ़ी तक मदद करता है।
और यहीं पर अक्सर लोग गलती करते हैं, क्योंकि ये तो पैकेट में मिलने वाले महीन आटे का इस्तेमाल, अगर कोई घर के आटे का इस्तेमाल करता है तो उस आटे को इतनी बारीक चलनी से चाल दिया जाता है कि उसमें मौजूद चोकर पूरी तरह से बाहर निकल जाता है और जिससे कि हाई ग्लाइसेमिक फूड में बदल जाता है, जो कि पेट में जाने पाचन में गड़बड़ी और शरीर के अनचाही जगह पर चर्बी पैदा करने लगता है। इसलिए कोशिश करें कि घर की आटे को बारीक चलनी से ना चालकर मोटी चलनी से चालकर इस्तेमाल करें। तो आपको ऐसे आटे का इस्तेमाल करना चाहिए जो कि बहुत ज़्यादा महीन न हो। नंबर तीन, रिफाइंड तेल। दोस्तों, आज लगभग हर घर में खाना बनाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसमें किसी भी तरह की कोई महक होती है। खाना बनाने में रिफाइंड तेल का इस्तेमाल किया जाता है, क्योंकि रिफाइंड तेल देखने में एकदम क्रिस्टल क्लियर और साफ देखने के साथ साथ इस तेल में ना तो अपना कोई स्वाद होता है और ना ही किसी भी तरह की कोई महक होती है। साथ ही एडवर्टाइज में इससे दिल की सेहत के लिए अच्छा बताने की वजह से कुछ लोग इसे सच में सेहत के लिए अच्छा समझकर इस्तेमाल करते हैं, जो कि पूरी तरह से गलत है। एडवर्टाइज में इस तेल को दिल के लिए जितना अच्छा बताया जाता है, ये दिल की सेहत के लिए उतना ही हानिकारक होता है। और ऐसे इसलिए क्योंकि रिफाइंड तेल निकालने की प्रक्रिया में इसमें से तेल के स्वाद और महक को खत्म करने और इसे एकदम क्रिस्टल क्लियर और साफ बनाने के लिए इसमें कई तरीके की केमिकल का इस्तेमाल करके उसे हाई टेम्परेचर पर गर्म किया जाता है, जिसकी वजह से तेल में जितनी भी अच्छी चीज़ होती है वह पूरी तरह से खत्म हो जाती है और साथ ही उस तेल में एक खतरनाक टाइप का फ़ायदा जाता है, जिसे ट्रांसफ़र के नाम से जाना जाता है। और ये दिल और शरीर में जाने के बाद कोलेस्ट्रॉल और दिल की बीमारी के साथ साथ त्वचा और पेट से जुड़ी भी कई तरीके की समस्या पैदा करने लगता है। इसी बात से समझ सकते हैं कि खाना बनाने में इस्तेमाल किए जाने वाले सभी तेलों में रिफाइंड तेल सबसे ज़्यादा हानिकारक और खतरनाक होता है। इसलिए हमेशा ही ऐसे तेल का इस्तेमाल करना चाहिए जिसे कोल्ड प्रेस तकनीक के जरिए निकाला गया हो, जैसे कि कोल्ड प्रेस सरसों तेल या नारियल तेल का इस्तेमाल किया जा सकता है। और अगर आपका बजट अच्छा है तो घी या फिर जैतून के तेल का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। नंबर चार, फ्रिज के ठंडे पानी का इस्तेमाल करना। गर्मी के मौसम में लोग शरीर को ठंडा करने के लिए फ्रिज के ठंडे पानी का इस्तेमाल करते हैं और क्योंकि पूरी तरह से गलत है, क्योंकि आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि फ्रिज का पानी शरीर को ठंडा नहीं बल्कि गर्म करता है। और ऐसा इसलिए है क्योंकि जब भी हम कोई भी चीज़ खाते हैं, पीते हैं तो वह पेट जरूर से बहुत ज़्यादा ठंडा होने की वजह से हमारे पेट में उस पानी को गर्म करने की प्रक्रिया तब तक चलती रहती है जब तक कि वह शरीर के नॉर्मल टेम्परेचर यानी वह शरीर के दूसरे हिस्से में इस्तेमाल करने के लायक न हो जाए। ये वजह है कि भले ही फ्रिज का पानी पीते समय ठंडा लगता हो, लेकिन थोड़ी देर बाद ही पेट में उस पानी को गर्म होने की प्रक्रिया शुरू होने की वजह से पहले लगने लगती है। इसलिए हमेशा ही नॉर्मल पानी का इस्तेमाल करना चाहिए और अगर मौसम गर्मी का हो तो मटके का ठंडा पानी पिया जा सकता है। नंबर पाँच, बचे हुए तेल को दोबारा इस्तेमाल। जब कोई चीज़ फ्राई किया जाता है तो कुछ ना कुछ तेल कढ़ाई में बच जरूर जाता है, तो ऐसे में उसे अक्सर ही अलग बर्तन में निकाल कर रख दिया जाता है और फिर बाद में इस तेल को दूसरा खाना बनाने में इस्तेमाल किया जाता है। खासकर बाहर मिलने वाली फ्राई की हुई चीज़ों को बनाने में अक्सर ही तेल को बदला नहीं जाता, उस तेल को मिलाकर लगातार इस्तेमाल किया जाता है और जो कि एक पूरी तरह से गलत तरीका है, क्योंकि एक ही तेल को बार बार गर्म करने की वजह से उसमें मौजूद जो अच्छे फत होते हैं ट्रांसफ़र यानी कि पूरे सेट में बदल जाता है और जो कि शरीर में जाने के बाद कई सारी बीमारियां पैदा कर सकता है। इसलिए एक तेल को इस्तेमाल करने के बाद उसे दोबारा इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। नंबर छः, लाइट कलर के गुड़ का इस्तेमाल करना। बहुत से लोग अच्छी सेहत के लिए चीनी की जगह अक्सर ही गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है। लोग ऐसी चीज़ खरीदना ज़्यादा पसंद करते हैं जो देखने में आकर्षित होती है और गुड़ के साथ भी कुछ ऐसा ही होता है। जो ओरिजिनल अच्छा होता है उसका रंग डार्क ब्राउन होता है, देखने में इतना अच्छा नहीं लगता, इसलिए ज़्यादातर लोग इसे खरीदना ही नहीं चाहते हैं, जिसकी वजह से कोई भी कंपनी गुड़ के रंग को साफ करने के लिए उसमें ब्लीचिंग केमिकल का इस्तेमाल करती है, जिससे कि इसका रंग पहले से साफ और देखने में ज़्यादा आकर्षित हो जाता है और फिर लोग भी उसे खुशी खुशी खरीदना पसंद करते हैं। लेकिन इस तरह के गुड़ का लगातार इस्तेमाल करने से ये शरीर का फ़ायदा तो दूर बल्कि कई तरह से नुकसान पहुंचा सकता है। इसलिए सबसे पहले तो हमें अपनी सोच बदलने की ज़रूरत है और यह समझना ज़रूरी है कि जो चीज़ ओरिजिनल होती है वह देखने में अच्छी भी हो सकती है और थोड़ी गंदी भी, लेकिन अगर आप हमें अच्छा देखने में अच्छी चीज़ों की तरफ जाते हैं तो याद रखें कि कंपनी को तो पैसा कमाना है और इसलिए कंपनी आपको वही देगी जो आप पसंद करते हैं, चाहे उसके लिए किसी भी चीज़ में कितना भी केमिकल क्यों ना डालना पड़े। आप जब कंपनी उसे दिखाने में अच्छा बनाने के लिए केमिकल मिलाती रहेगी, इसलिए किसी भी चीज़ को रंग रूप देखकर नहीं बल्कि क्वालिटी देखकर खरीदना चाहिए। सिर्फ यही एक तरीका है जिससे कि कंपनी को केमिकल वाले प्रोडक्ट बनाने से रोका जा सकता है। नंबर सात, कौन सा अंडा ज़्यादा फायदेमंद होता है? लेकिन ऐसा सोचना भी पूरी तरह से गलत है, क्योंकि पोषक तत्वों के नज़रिया से कच्चे अंडे और पके हुए अंडे में कोई खास फर्क नहीं होता। अगर बात की जाए प्रोटीन की तो कच्चे और पके हुए अंडे में लगभग छह ग्राम प्रोटीन ही होता है। लेकिन इतना ही नहीं, अगर हम पके हुए अंडे का इस्तेमाल करते हैं ये शरीर में जाने के बाद हंड्रेड परसेंट यानी पूरा छह ग्राम प्रोटीन हमारे शरीर में एब्जॉर्ब हो जाता है।
जबकि कच्चे अंडे का इस्तेमाल करने से सिर्फ तीन ग्राम प्रोटीन शरीर में जाता है, बाकी वेस्ट हो जाता है। साथ ही कच्चे अंडे में साल्मोनेला नाम का बैक्टीरिया भी मौजूद होता है, जो कि कमजोर इम्यूनिटी वाले लोगों में पेट दर्द, उल्टी और कई तरीके की समस्या पैदा कर सकता है। बच्चे, बूढ़े और गर्भवती महिलाओं को तो कच्चे अंडे का इस्तेमाल कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर होता है, जिसे कि कच्चे अंडे में मौजूद बैक्टीरिया उनके शरीर को काफी हद तक नुकसान पहुंचा सकता है। नंबर आठ, रात को चाय पीना। इतनी ज्यादा होती है वो अक्सर रात में भी चाय पीकर ही सोते हैं, और जो कि एक पूरी तरह से गलत तरीका है, क्योंकि चाय में मौजूद कैफीन ब्रान को स्टिमुलेट करता है कि जल्दी नींद ना आने की समस्या शुरू हो सकती है। इसलिए रात के समय चाय का इस्तेमाल कभी भी नहीं करना चाहिए। तो कब, कैसे और कितना पीना चाहिए, इस बारे में डिटेल में जानने के लिए हमारे चैनल पर मौजूद इस वीडियो को जरूर देखें। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको यह वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनाएं ये भी जरूर बताएं। आप इनमें से कौन सी गलती करते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और आपका कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ऐसे ही मज़ेदार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.